नमस्कार साथियों, तो आज है सेवनटीन्थ मई 2024। सबसे पहले मैं आ चुका हूं कंपनी द्वारा भेजा गया क्वार्टर फोर की कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस रिजल्ट को बहुत अच्छे से समझेंगे, कंपेयर करेंगे, कहाँ पे कितना गिरावट हुआ, कहाँ पे कितना तेज़ी हुआ, उसके साथ साथ डिविडेंड की नोटिस के ऊपर भी चलेंगे और अल्टीमेटली कल सैटरडे के दिन जब बाजार पार्शियली ओपन रहेगा वहाँ पे कैसा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा, इसके बारे में भी थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों पहले तो आप ये देख लीजिए, यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे हैं। कंपनी द्वारा यहाँ पे तीन अलग अलग क्वार्टर का नंबर सेंड किया। लेफ्ट साइड से शुरू करेंगे, यानी करंट क्वार्टर यानी मार्च 2024 का नंबर, ठीक उसके लेफ्ट साइड में हो गया आपका लास्ट क्वार्टर मतलब दिसंबर 2023 का नंबर, और एकदम से राइट साइड में हो गया आपका लास्ट ईयर मतलब मार्च 2023 का नंबर। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आ जाते हैं कंपनी की total income. Total income generate होता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर्स इनकम को ऐड करके। इस क्वार्टर में यानी मार्च 2024 में NHPC लिमिटेड की टोटल इनकम का नंबर आया 2320 करोड़ रुपए, यानी 2320 करोड़ रुपीस। लास्ट क्वार्टर की बात करें दिसंबर 2023 में कंपनी की टोटल इनकम था दो हज़ार पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए, और लास्ट ईयर की बात करें यानी मार्च 2023 में कंपनी की टोटल इनकम का नंबर था 2228 करोड़ रुपए। यानी जहां पे एक तरफ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें थोड़ा सा ग्रोथ देखने को मिला, उसके साथ साथ at the same time quarter on quarter base पे कंपनी की इनकम के अंदर गिरावट भी हुआ। मतलब एक तरफ ईयरली इंक्रीज हुआ, दूसरी तरफ क्वार्टरली डिक्रीज हुआ। ठीक है, आइए अब बात करेंगे कंपनी की एक्सपेंसेस, यानी कंपनी का टोटल खर्चा कितना हुआ, टोटल एक्सपेंसेस जिसे हम बोलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, इस क्वार्टर में यानी मार्च 2024 में कंपनी की टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया एक हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए। तो अच्छी बात यह है कि जैसे आप देख सकते हो कंपनी की जो एक्सपेंसेस कॉस्ट है यानी खर्चा है वो हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इनकम जैसे ड्रॉप हुआ, उसके साथ साथ यहाँ पे भी ड्रॉप देखने को मिला। एक हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ रुपए से सीधा गिर के एक हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए पहुंच चुका है। एट द सेम टाइम यहाँ पे आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ध्यान से देखिए, ईयर क्या हुआ था, लास्ट ईयर पे इनकम कम था, इस बार इंक्रीज हुआ, उसके बावजूद भी कंपनी का जो खर्चा है यानी एक्सपेंसेस कॉस्ट, वहां पे दोस्तों काफी गिरावट देखने को मिला। एक हज़ार पाँच सौ पैंतालीस करोड़ रुपए से ड्रॉप होकर सीधा एक हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए पहुंच चुका है। यानी अल्टीमेटली देखा जाए कंपनी के इस बार जो टोटल एक्सपेंसेस है वो दोस्तों काफ़ी कम हुआ। आइए अब नीचे चल के मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी अल्टीमेटली टैक्स सब भरने के बाद जो हम बचता है उसे हम नेट प्रॉफिट या तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड कहा जाता है। तो अल्टीमेटली कंपनी कमाया कितना यानी प्रॉफिट कितना हुआ कंपनी का। तो जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों कंपनी की इस बार नेट प्रॉफिट आया 610 करोड़ रुपए यानी 610 करोड़ रुपीस।
जो कि लास्ट क्वार्टर में था 628 करोड़ रुपए। लास्ट ईयर पे यही फिगर था करीब करीब 745 करोड़ रुपए। दोस्तों आश्चर्य करने वाली बात यह है कि देखिए कंपनी की एक तो देखिए ईयर ऑन ईयर बेस पे इनकम इंक्रीज हुआ, एक्सपेंसेस गिरा, उसके बावजूद भी गिरावट कैसे हुआ, इसके पीछे रीज़न ये है कि लास्ट ईयर पे ना कंपनी एक्सेप्शनल आइटम्स यानी अदर्स इनकम जिसे हम बोलते हैं उसके थ्रू बहुत ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट किया था और जिसके चलते कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो दोस्तों 745 करोड़ पे पहुंच गया था। इस बार यानी अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट के मामले में ईयर ऑन ईयर बेस पे डिक्रीज हुआ, even quarter on quarter base पे भी डिक्रीज हुआ। यानी कंपनी की इस बार रिजल्ट जो है दोस्तों ऐसा सच आप बोल सकते हो बहुत अच्छा नहीं हुआ, या एक टाइप का बोल सकते हो कि थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। बट हाँ, यहाँ पे देखिए बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स भी है, because सुबह सुबह जब ब्रोकरेज द्वारा इसको रेटिंग दिया जाएगा, टारगेट दिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं देखिए उसके ऊपर भी मार्केट रिएक्ट जरूर करेगा, ठीक है। तो अगर देखिए पॉजिटिव रेटिंग मिल गया, पॉजिटिव टारगेट मिल गया, तो उस केस में गिरावट होने की कोई बारी नहीं है, because आज भी हमने देखा शेयर बार बार सौ के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था। फिलहाल एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देख लीजिए, अर्निंग पर शेयर यानी ईपीएस जो है इस बार 0.36 का। ऑब्वियसली बात है देखिए कंपनी की प्रॉफिट गिरा है ईयरली भी क्वार्टरली भी, तो जिसके कारण जो कंपनी की अर्निंग पर शेयर है वहाँ पे हमें ड्रॉप देखने को मिला। बट एक और पॉइंट आप देख लीजिए जो कि बहुत अच्छा दोस्तों इंक्रीज किया, एक हो गया कंपनी की ऑपरेशन प्रॉफिट मार्जिन और दूसरा हो गया आपका नेट प्रॉफिट मार्जिन। तो ऑपरेशनल प्रॉफिट मार्जिन की बात करें, इस बार कंपनी का मार्जिन जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा ब्रॉड हो चुका है, बहुत बढ़िया हो चुका है। जैसे कि आपको मैं बोल रहा था ना कि कंपनी की एक्सपेंसेस कॉस्ट ड्रॉप हुआ, मतलब कंपनी का जो खर्चा है वो अल्टीमेटली गिरावट हुआ, और जिसके चलते कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है 40.84% पे पहुंच चुका है, जो कि आप देख सकते हो लास्ट ईयर और लास्ट क्वार्टर के साथ अगर हम कंपेयर करें बहुत अच्छा दोस्तों इंक्रीज किया। इवन जो नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें वो भी आप देख सकते हो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इंक्रीज किया, but year on year base पे हमें थोड़ा डिक्रीज देखने को मिला। तो दोस्तों ये हमने अभी तक बात किया आपकी कंसोलिडेट कंसोलिडेट रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। अब चलिए एक और रिजल्ट मैं आपको दिखाना चाहता हूं जो कि हम बोलते हैं स्टैंडअलोन रिजल्ट। देखिए दो टाइप का रिजल्ट होता है, एक होता है आपका स्टैंडअलोन रिजल्ट, दूसरा होता है आपका कंसोलिडेट रिजल्ट। अभी तक हमने डिस्कस किया कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट। अभी देखिए मैं आपके साथ प्रेजेंट किया हूँ इसका ही, मतलब NHPC का स्टैंडअलोन क्वार्टर फोर की रिजल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो फिगर्स है ना थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। अब आप पूछेंगे ऐसे कैसे होता है, मतलब ऐसे क्यों होता है, तो इसके पीछे मेन रीजन है कि स्टैंडअलोन रिजल्ट पे बेसिकली कंपनी का जो नेट इनकम होता है वो जनरेट होता है, बट कंसोलिडेट रिजल्ट पे ना बाकी जो सब्सिडरी कंपनीज हो गया, अदर्स इनकम हो गया, वो सारे इंक्लूडेड होता है, ठीक है। जिस वजह से कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट पे आपको जो फिगर्स है थोड़ा ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। तो एक्चुअली इस बार ना स्टैंडअलोन रिजल्ट कंपनी का बहुत बढ़िया हुआ। जैसे कि आप देख सकते हो कंपनी की स्टैंडअलोन रिजल्ट के अकॉर्डिंग देखिए टोटल इनकम 2242 करोड़, जो कि क्वार्टरली डिक्रीज जरूर हुआ, क्वार्टरली कम हुआ, बट ईयरली दोस्तों मैसिव ग्रोथ हमें देखने को मिला। एक हज़ार नौ सौ इकहत्तर रुपये से बढ़ के दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपए पहुंच चुका है। एक और चीज़ आप देख लीजिए, because हमने देखा था कंपनी की एक्सपेंसेस कॉस्ट बहुत ज़्यादा ड्रॉप होने के कारण स्टैंडअलोन रिजल्ट पे एक्चुअल में कंपनी की जो प्रॉफिट है बोथ सेगमेंट पे इंक्रीज हुआ। मतलब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट में जहां पे हमने देखा बोथ सेगमेंट पे डिक्रीज हुआ, वही अगर हम बात करें दोस्तों स्टैंडअलोन रिजल्ट के केस में कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो हमें बोथ सेगमेंट पे, चाहे हम ईयरली बात करें क्वार्टरली बात करें, इंक्रीज देखने को मिला। कितने इंक्रीज हुआ आप देखिए, लास्ट क्वार्टर में स्टैंडअलोन रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ, पाँच सौ पाँच सौ छियालीस करोड़ से बढ़ के छः सौ सतानवे करोड़ पे पहुंच चुका है। इवन लास्ट ईयर पे था पाँच सौ उनसत्तर करोड़ से बढ़ के छः सौ सतानवे करोड़ पे पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल बात कर कि कंपनी की स्टैंडअलोन रिजल्ट के अकॉर्डिंग कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा हुआ, बट कंसोलिडेट रिजल्ट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें रिजल्ट दोस्तों काफ़ी खराब हुआ। तो जिस बेस में आपको शुरू में बोला था ना कि देखिए मार्केट कैसा रिएक्ट करेगा वो तो मार्केट ही जाने, मतलब कल ही आपको ओपन होने के बाद मिल जाएगा। बट अल्टीमेटली देखिए आ, मेरे हिसाब से या मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा खराब टाइप का ही हुआ है, कोई बहुत अच्छा रिजल्ट कंपनी द्वारा इस बार प्रेजेंट नहीं किया, ठीक है। ओके, कंपनी दोस्तों इस बार डिविडेंड भी दिया। आइए आप डिविडेंड को नोटिस के ऊपर मैं आपको लेके चलता हूँ, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन या ये वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी कितने पैसे या कितने रुपए का डिविडेंड दिया। अब देखिए इसका शेयर प्राइस बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, तो जिस वजह से ये जो डिविडेंड कंपनी दिया है इसको देख के ज़्यादा निराश मत होना। कंपनी सिर्फ पचास पैसे की डिविडेंड दिया। लास्ट टाइम हमने देखा था मार्च को आपकी क्या बोलते हैं जनवरी क्वार्टर के साथ, जनवरी सॉरी जनवरी बोल रहा हूँ, दिसंबर क्वार्टर मतलब क्वार्टर थ्री के साथ एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड दिया था, इस बार पचास पैसे का डिविडेंड दिया। फाइनल डिविडेंड कंपनी यहाँ पे रिकमेंड किया, उसका कोई भी अभी एक्स डेट ना रिकॉर्डेड कंपनी यहाँ पे मेंशन किया। कंपनी सिर्फ इतना ही बोला नेक्स्ट टाइम जब इसकी एजीएम होगा एनुअल जनरल मीटिंग, तो एनुअल जनरल मीटिंग के बाद ही कंपनी एक और नोटिस देके मेंशन कर देगा, ठीक है। तो होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है कंपनी के रिजल्ट और डिविडेंड के बारे में सब कुछ हम यहाँ पे क्लियर कर चुके हैं। अब चलिए मैं आपको सीधा ब्राउजर के ऊपर लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाकर थोड़ा और डिटेल में बात करेंगे कि कल कहाँ पे सपोर्ट है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है और क्या आपका फॉरवर्ड स्ट्रेटजी हो सकता है। ये आप देख सकते हो आज मार्केट का जो सेंटीमेंट था वो भी काफ़ी बुलिश था। इवन पीएसयू सेक्टर के अंदर भी बहुत सारे शेयर आज ब्रेकआउट दिया, आईआरएफसी वगैरह हो गया, बेल हो गया, माझगांव डॉक हो गया, IRCTC हो गया, बहुत सारे शेयर आज ब्रेकआउट दिया। NHPC भी आज कोशिश कर रहा था, अब क्योंकि आज रिजल्ट आउट होने वाला था तो बीच बीच में हमने देखा था रेजिस्टेंस मिल रहा था सौ के आसपास। अब बात यह है कि देखिए आपने शायद देखा होगा लास्ट क्वार्टर मतलब दिसंबर क्वार्टर में ना कंपनी की परफॉर्मेंस इक्वली खराब ही था, जैसे कि आप देख सकते हैं आप स्क्रीन के ऊपर, ठीक है, बहुत सेगमेंट पे गिरावट हुआ था। और उसके बाद हमने जो चीज़ देखा, मतलब जैसे कि आप देख सकते हो जब आउट हुआ था मैं आपको दिखाता हूँ, उसके ठीक पहले नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के प्राइस में था और नेक्स्ट डे because हमने देखा था कि फ्राइडे के दिन रिजल्ट आउट हुआ था, सैटरडे संडे क्लोज, मंडे के दिन जब बाजार ओपन हुआ यानी ट्वेल्व फरवरी के दिन शेयर एट्टी वन रुपीज़ तक पहुँच गया था। यानी करीब करीब देखा जाए तो ऑलमोस्ट यहाँ पे तेरह चौदह परसेंट की क्रैश हुआ था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे I think कि कल इतना बड़ा क्रैश नहीं होगा, बट हाँ आपको पहले से सपोर्ट वगैरह या रेजिस्टेंस वगैरह कैलकुलेट करके रखना चाहिए, ठीक है। और जिनके भी पास शेयर है, मैं एक बात बार बार बोलता हूँ कि देखिए जिनके भी पास शेयर है पेशेंस रखिए और होल्ड कीजिए, कंपनी ख़राब नहीं है। देखिए एक आध क्वार्टर ख़राब निकल जाता है, इसका मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पे सब कुछ ख़राब हो रहा है, ठीक है। अब देखिए मार्केट एनालिस्ट द्वारा या ब्रोकरेज द्वारा अगर पॉजिटिव रेटिंग मिल गया, पॉजिटिव अपडेट मिल गया, तो दोस्तों उस केस में देखिए शेयर में गिरावट तो छोड़िए, कल सीधा सीधा ब्रेकआउट देगा। क्योंकि देखिए एक बात ये भी है कि आज की डेट में ना पीएसयू सेक्टर में सेंटीमेंट बहुत हद तक बदल चुका है, बीच में काफ़ी महीनों तक कंसोलिडेशन हमें देखने को मिला, तो पॉसिबिलिटी है दोस्तों दोनों ही, मतलब तेज़ी भी हो सकता है, गिरावट भी हो सकता है। अल्टीमेटली क्या होगा वो आपको पहले से थोड़ा प्रिपेयर करके रखना चाहते हैं। तो देखिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की बात करें, इमीडिएटली 92 रुपीज़ के आसपास, अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो लगभग 88 के आसपास सपोर्ट मिल सकता है। ये दो सपोर्ट लेवल हो गया, और इमीडिएट रेजिस्टेंस ऑब्वियसली 100 के आसपास है, अगर ये लेवल ब्रेक किया आराम से ये 110 तक आराम से पहुंच जाएगा। आज की डेट में देखिए कारोबार भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला, जैसे कि देखिए वॉल्यूम 8 करोड़ से ज़्यादा शेयर ट्रेड हुआ, एट करोड़, एट करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ, और जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला करीब करीब 35%, यानी बड़े इन्वेस्टर्स दोस्तों आज खूब माल उठाया। अब क्या होगा दोस्तों कल ही मालूम पड़ेगा। बाकी आप लोगों को क्या लगता है कि कल शेयर में क्या क्रैश होगा, गिरावट होगा, या शेयर में यहाँ से बाउंस बैक करेगा, तेज़ी होगा? आपको जो भी लगता है आपके अकॉर्डिंग दोस्तों कमेंट करके बताइए कमेंट के थ्रू। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।